नवश्कार दोस्तो स्वागते आप सभी का अपके अपने यूट्यूब चैनल में और दोस्तो एक और महत्वपूर्ण जानकरी लेकर आज की इस वीडियो में हम फिर आजी रहें आप लोगों के लिए दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि किस प्रकार मूली का रस पीने से शरीर में होते हैं लाजवा फाइदे जी हाँ मूली खाने के फाइदे तो बहुत सारे हैं लेकिन मूली से निकाला गया जूस भी सेहत के लिए काफी फाइदे मन होता है दोस्तो मूली का रस जिंक, फोलेट, वितामिन A, C, वितामिन B6, केलशियम, मेगनीज से बरपूर होता है तो चलिए दोस्तो अब जानते हैं इसके मेन-मेन फायदे क्या होते हैं अगर हम इसे पीते हैं तो दोस्तो मूली का जूस पीने का सबसे पहला फायदा आता है कि ये पेट डर्द को दूर करने की ताकत रखता है जी हां एक कब मुली के रसमे नमक और काली मिर्च मिला कर पीने से पेट एकदम साफ हो जाता है पेट डर्द से आराम मिलता है इसके लवा मुली के जूस में काला नमक मिला कर पेने से भी पेट दर्द दूर होता है इसके अलावा दोस्तों मुली के जूस में एंथा काइनीन और वीटामिन सी होता है जो cancer sales को बनने से रोकता है research के अनुसर मुली का जूस पेट के cancer आतों के cancer kidney cancer आदी को बनने नहीं देता है यानि कि यह खतरना का केंसर से लड़ने में आपकी हेल्प करता है इसके अलावा दोस्तो मूली का जूस पीने से हाजमा दुरूस्त होता है और इससे पित्त के प्रवाव को कंट्रोल में करने में आसानी होती है इसके लावा मूली का जूस स्किन के लिए काफी अच्छा होता है इसमें फासफोरस, विटामिन A, विटामिन C और जिंक होते हैं जो एकजिमा, पिंपल और चकते जैसी प्रोब्लम को दूर करते हैं दोस्तों मूली का रस पीने से शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है जिसे की डाइबिटीस की बिमारी में काफी लाब मिलता है इसलिए डाइबिटीस के मरीजों को मूली का जूस जरूर पिना चाहिए इसके अलावा सर्दी खांसी से चुटकारा पाने के लिए भी मूली का रस पीना अच्छा है यह सर्दी खांसी को दूर करने के लिए और कफ से भी आपको निजात दिलाता है दोस्तों मूली के रस में मेरो सिनेस, एस्टिसिस, एमाईलेज और डाइटेज जैसे इंजाम पाये जाते हैं जिससे फफिलो माईलजी जैसे फंगल बिमारियों का उपचार करने में मदद मिलती है इसके अलावा दोस्तों ब्रोकारिटीज या अस्तमा के मरीजों को मूली का रस पीने से फेफडों के बलगम को खत्म करने में मदद मिलती है इससे फेफडों से बलगम भाँ निकल जाती है इसके अलावा मूली का रस मतली उल्टी और गले की खराश को भी दूर करता है दोस्तों मूली के रस से दिन में दो से तेन बार कुल्ला करने से और मूली का जूस पीने से पाईरिया की बिमारी में इलाज में मदद मिलती है मूली के रस से कुला करना दातों और मसुडों के लिए काफी फाइदे मन्द होता है मूली का रस पीने से दा स्वस्त और मजबूत बनते हैं इसके अलावा दोस्तों मूली का रस बेहतरीन क्लिंजर का भी काम करता है इसके सेवन से पाचनतंत्र, मुत्राशे, किड्नी, प्रोस्टेट, आदी की सफाई हो जाती है यह इन में से जहरीले पदारतों और बेक्टिरिया को बहार निकालने का काम करता है मूली का रस, लीवर और पिताशे की थेली को साफ करता है इसके लावा पिशाब में अगर जलन की समस्या है तो इससे निजात पाने के लिए भी आदा गिलास मूली के रस का सेवन करे इससे पिशाब में होने वाली जलन से आराम मिरता है दोस्तों यह एंटी इंफ्लेमेंटरी गुनों से भरा हुआ होता है इसके लावा यह पिलिया को दूर करने में भी काफी फाइदे मंद होती है हिमोगोगलोबिन का लेवल बढ़ाने के लिए काफी फाइदे मंद होता है बुखाब को भी यह कम करता है और इसके लावा दोस्तों मूली के 100-100.500 मिलिलिटर जूस में निब्व का रस मिला कर दिन में 2-3 बार पिने से वजन को कम करने में आसानी होती है क्योंकि ए शरीर के मेटाबॉलिसम रेट को तेज बनाता है जिसे फेट को बन करने में आसानी होती है अगर आप मोटा पे से परेशान हैं तो इस उपाये को कुछ दिनों तक अजमा कर देखें इससे आपका मोटापा कम होने लगेगा इसके लवा हाई बिलड प्रेशर को भी ये कम करता है और बवासिन में भी ये काफी फाइदे मन साबित होती है तो दोस्तों ये थे मूली के रसको पीने के लाजवा फाइदे के बारे में जानकरी उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप लोग नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोड़ दमाए वीडियो देखने के लिए अपना किमती समय देने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद